सुप्रभात बच्चों, कक्षा चौथी, विषय हिंदी, उप विषय पाठ ग्यारह, mehnat ka fal। पुस्तक का नाम gulmohar Hindi pathya pustak, व्याख्यान तीन। बच्चों, आज हम व्याख्यान तीन में पाठ को सार रूप में पढ़ेंगे। पाठ में आए प्रश्न उत्तर व भाषा ज्ञान के बारे में जानेंगे। एक दिन एक छोटा सा बालक छुट्टी के दिन अपने पिताजी के साथ काम पर उनकी मदद करने गया। उसने एक जूते का तला चिपकाकर कील ठोकने के लिए पिताजी से पूछा। पिता ने बेटे को समझाते हुए कहा कि पहले इसे सूख कर चिपक जाने दो, जल्दबाजी करने से जूते का तला दो चार दिनों में ही फिर से अलग हो जाएगा। जो काम करो ढंग से करो, अच्छा करो और पूरी लगन से करो। थोड़ा बड़ा होने पर उसने सड़क के किनारे एक पेड़ के नीचे जूते पॉलिश करने और मरम्मत करने का काम शुरू किया। हर छोटा बड़ा काम पूरी लगन से करने के कारण उसके पास आने वाले लोग उसके नियमित ग्राहक बन जाते थे। जगह की कमी के कारण उसे बहुत से लोगों को लौटा देना पड़ता था। एक दोस्त की सलाह मानकर उसने किराए पर एक दुकान ले ली। जूते रखने के लिए अब स्थान की कमी नहीं रही। मदद के लिए उसने एक दो आदमी भी रख लिए। एक दिन उसकी माँ ने उसे नए जूते बनाने के लिए कहा। लड़के के मन में माँ की यह बात बैठ गई। अपनी थोड़ी सी जमा पूंजी से उसने वहीं दुकान पर छोटा सा कारखाना लगा लिया।
उसकी लगन, ईमानदारी और मेहनत के कारण उसके जूतों की प्रसिद्धि बढ़ती गई। लोग उसके जूतों को उसी के नाम से जानने लगे। उस लड़के का नाम बाटा था, जिसके बनाए जूते आज घर घर में पहने जाते हैं। बच्चों, इस पाठ से हमें यह सीख मिलती है कि समाज में हर काम महत्वपूर्ण होता है, कोई काम छोटा या बड़ा नहीं होता। प्रश्न एक, सही उत्तर के सामने सही लगाइए। क, क्या करने से जूते का तला फिर से अलग हो जाएगा? नंबर एक, जल्दबाजी करने से। नंबर दो, देर करने से। नंबर तीन, बल प्रयोग करने से। नंबर चार, तेज चलने से। नंबर एक विकल्प सही है, जल्दबाजी करने से। प्रश्न ख, बाटा से एक बार जो काम करवा लेता था वह उसका नंबर एक मुरीद बन जाता, नंबर दो ग्राहक बन जाता, नंबर तीन आलोचक बन जाता, नंबर चार प्रशंसक बन जाता। नंबर दो विकल्प सही है, ग्राहक बन जाता। नंबर दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। मरम्मत, दक्षिणी अमेरिका, लगन, पेड़, मूल मंत्र। बच्चों, इन शब्दों की सहायता से हमें वाक्यों में आए रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। क, वह अपने पिताजी के साथ जाता और लगन से काम सीखता। बच्चों, यहाँ पर रिक्त स्थान में लगन आएगा। ख, उसने पेड़ के नीचे काम के लिए जगह खोज ली। इस वाक्य में रिक्त स्थान में पेड़ आया है।
ग, वह लोगों के जूते पॉलिश करता और मरम्मत करता था। यहाँ पर रिक्त स्थान में मरम्मत आया है। घ, पिताजी की सीख को उसने जीवन का मूल मंत्र बना लिया था। बच्चों, यहाँ पर रिक्त स्थान में मूल मंत्र आया है। अंग बाटा ने एशिया, दक्षिणी अमेरिका और अफ्रीका में बाटा के उत्पादों को बाजार में उतारा। बच्चों, इस वाक्य में दक्षिणी अमेरिका रिक्त स्थान में आया है। प्रश्न तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क, पिता की किस सीख को बाटा ने अपना मूल मंत्र बना लिया था? उत्तर है, जो काम करो ढंग से करो, अच्छा करो और पूरी लगन से करो। इस सीख को बाटा ने अपना मूल मंत्र बना लिया था। प्रश्न ख, बाटा की माँ ने उसे क्या सलाह दी? उत्तर है, बाटा की माँ ने उसे नए जूते बनाने की सलाह दी। माँ ने उससे कहा कि तुम्हारे बनाए जूते मजबूत होंगे, तुम्हारा काम अच्छा है, लोग तुम्हारे बनाए जूते खुशी-खुशी खरीद लेंगे। प्रश्न ग, बाटा के जूतों की प्रसिद्धि क्यों बढ़ गई थी? उत्तर है, बाटा की लगन, ईमानदारी और मेहनत के कारण उसके जूतों की प्रसिद्धि बढ़ गई थी। प्रश्न चार, सही वाक्यों के सामने सही तथा गलत के सामने गलत लगाइए। क, बाटा स्कूल में जाकर पिताजी के साथ काम करता था। यह कथन गलत है। ख, सड़क पर काफ़ी लोगों का आना जाना होता था। यह कथन सही है।
ग, बाटा ने दोस्त की सलाह से बाजार में एक दुकान खोली। यह कथन सही है। घ, माँ की सलाह से बाटा ने नए जूते बनाए। यह कथन सही है। अंग, बाटा की मृत्यु 80 वर्ष की उम्र में हुई। यह कथन गलत है। अब हम बच्चों भाषा ज्ञान के बारे में जानेंगे। नंबर एक, वर्ण विच्छेद कीजिए। क, छुट्टी। इसके वर्ण विच्छेद इस प्रकार करेंगे। छ जमा उ जमा ट जमा ट जमा ई, छुट्टी। ख, जल्दी। इसका वर्ण विच्छेद इस प्रकार करेंगे। ज जमा अ जमा ल जमा द जमा ई। ग, मरम्मत। इसका वर्ण विच्छेद इस प्रकार करेंगे। म जमा अ जमा र जमा अ जमा म जमा म जमा अ जमा त जमा अ, मरम्मत। घ, प्रशंसा। प जमा र जमा अ जमा श जमा अंग जमा श जमा अ, प्रशंसा। अंग, ईमानदारी। ई जमा म जमा आ जमा न जमा अ जमा द जमा आ जमा र जमा ई, ईमानदारी। नंबर दो, पढ़िए, समझिए और लिखिए। स्त्रीलिंग अकारांत शब्द। बच्चों, ये दिए गए शब्द स्त्रीलिंग अकारांत शब्द हैं, जैसे दुकान, इसमें अंत में अ है तो ये अकारांत शब्द है, दुकान। क, दुकान, दुकानें। ख, पुस्तक, पुस्तकें। ग, औरत, औरतें। घ, बंदूक, बंदूकें।
अंग दाल दालें, च आवाज़ आवाज़ें, छ टांग टांगें। पुल्लिंग आकारांत शब्द। बच्चों, दिए गए शब्द पुल्लिंग है और आकारांत है, जैसे जूता, अंत में आ है, आकारांत शब्द है। जूता, जूते, झ, गधा, गधे। य, रुपया, रुपये, ट, बाजा, बाजे, ठ, डंडा, डंडे, ड़, बगीचा, बगीचे, ढ, गुब्बारा, गुब्बारे। नंबर तीन, रेखांकित संज्ञाओं के भेद लिखिए। क, रिलायंस कंपनी के संस्थापक धीरूभाई अंबानी थे। बच्चों, यहाँ पर रेखांकित है धीरूभाई अंबानी, यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है। ख, पिताजी ने हाथ में चमड़ा पकड़ लिया। बच्चों, यहाँ पर चमड़ा रेखांकित है और यह संपूर्ण जाति का बोध कराता है, इसलिए यह जातिवाचक संज्ञा है। ग, वह लोगों के जूते पॉलिश करता था। यहाँ पर लोगों रेखांकित है जो संपूर्ण जाति का बोध करा रहा है, इसलिए यह जातिवाचक संज्ञा है। घ, उसकी ईमानदारी के कारण प्रसिद्धि बढ़ गई। बच्चों, यहाँ पर ईमानदारी रेखांकित है और यह भाव को प्र, प्रकट कर रहा है, इसलिए भाववाचक संज्ञा है। अंग बाटा का जन्म प्राग में हुआ था। बाटा रेखांकित शब्द है, यह व्यक्ति का नाम है, इसलिए व्यक्तिवाचक संज्ञा है। नंबर चार, दिए गए वाक्यों में प्रयुक्त काल के भेद लिखिए। बच्चों, हमें काल का भेद बताना है कि वह वर्तमान काल है, भूतकाल है या भविष्यत काल है। क, वह हर छोटा बड़ा काम पूरी लगन से करता है। यह वर्तमान काल है। ख, वह लोगों के जूते पॉलिश करता तथा मरम्मत करता था। यह वाक्य भूतकाल में है। ग, लोग तुम्हारे बनाए जूते खुशी खुशी खरीद लेंगे। यह वाक्य भविष्यत काल में है। घ, वह जितना काम करता, ढंग से करता था। यह वाक्य भूतकाल में है। अंग, बाटा की मृत्यु एक सितंबर 2008 को हुई। यह वाक्य भूतकाल में है। पाठ ग्यारह है, mehnat ka fal, व्याख्यान तीन। बच्चों, आज आपको प्रदत्त कार्य दिया जा रहा है। आप सबसे पहले दिनांक, अपना नाम, अपना अनुक्रमांक अर्थात रोल नंबर और अपना अनुभाग लिखेंगे। उसके बाद प्रदत्त कार्य करेंगे। प्रश्न एक है, सही वाक्य के सामने सही तथा गलत वाक्य के सामने गलत लगाइए। आपको बताना है कौन सा वाक्य सही है, कौन सा गलत है, उसके सामने आपको सही और गलत का निशान लगाना है। क, एक दिन एक छोटा बालक छुट्टी के दिन अपने पिता की मदद करने गया। ख, बालक ने जल्दबाजी में कील ठोक दी। ग, उसने एक स्कूल के पास काम के लिए जगह खोज ली। प्रश्न दो, उचित कारक चिन्ह भरकर वाक्य पूर्ण कीजिए। बच्चों, हमें जो वाक्य दिया है हमें उसमें कारक चिन्ह का प्रयोग करके वाक्य पूरा करना है। क, उसने एक जूते रिक्त स्थान तला चिपकाया।
ख, जो काम करो ढंग रिक्त स्थान करो। ग, एक दोस्त ने उसे बताया कि सामने बाजार रिक्त स्थान एक दुकान खाली है। घ, सड़क पर काफ़ी लोगों रिक्त स्थान आना जाना होता था। प्रश्न तीन, पिता की किस सीख को बाटा ने अपना मूल मंत्र बना लिया था? इसका उत्तर आपको लिखना है। प्रश्न चार, निम्नलिखित शब्दों के अर्थ बताइए। क, पूंजी। ख, जल्दबाजी। ग, लगन। घ, मरम्मत। ङ प्रशंसा। प्रश्न पाँच, वर्ण विच्छेद कीजिए। बच्चों, इन शब्दों के वर्ण विच्छेद करके आपको लिखने हैं। क, खुशी। ख, दाल। ग, बालक। घ, सड़क। ङ छुट्टी। च, दोस्त। पाठ ग्यारह, mehnat ka fal, व्याख्यान दो, गृह कार्य का हल। अब हम व्याख्यान दो में दिए गए गृह कार्य का हल जान लेते हैं। आप सभी ने अपना गृह कार्य कर लिया होगा। चलिए देखते हैं। कठिन शब्द। नंबर एक, समर्पित। नंबर दो, संस्थापक। नंबर तीन, ज्वलंत। नंबर चार, प्रेरणादायी। नंबर पाँच, ग्राहक। नंबर छः, शीर्ष। नंबर सात, मूल मंत्र। नंबर आठ, पूंजी। नंबर नौ, अफ्रीका। शब्द अर्थ। नंबर एक, शिखर। इसका अर्थ है सिर या चोटी। नंबर दो, ज्वलंत। इसका अर्थ है स्पष्ट रूप से दिखाई देने वाला। नंबर तीन, मुकाम। इसका अर्थ है जगह या पड़ाव। नंबर चार, जल्दबाजी। इसका अर्थ है शीघ्रता। नंबर पाँच, ढंग से। इसका अर्थ है ठीक प्रकार से।
नंबर छः, लगन, इसका अर्थ है ध्यान लगाना। नंबर सात, खोज, इसका अर्थ है ढूंढना। नंबर आठ, मरम्मत, इसका अर्थ है ठीक करना। नंबर नौ, ग्राहक, इसका अर्थ है खरीदार या लेने वाला। नंबर दस, प्रशंसा, इसका अर्थ है तारीफ। नंबर ग्यारह है मूल मंत्र, इसका अर्थ है कुंजी या मूल तत्व। नंबर बारह है पूंजी, इसका अर्थ है धन। नंबर तेरह है प्रसिद्धि, इसका अर्थ है ख्याति। धन्यवाद।